अब सर इसके ना एक्चुअली बर्ड फोटोग्राफी करने वाइल्ड लाइफ करने के बाद कैमरे गंदे हो जाते हैं, बाकी लोग साफ करते हैं, हम लोग धोते हैं।
गुड मॉर्निंग गाइस, तो कैसे हैं आप? और अभी बजे हैं सुबह के साढ़े सात बजे और मैं हूँ सुल्तानपुर नेशनल पार्क गुड़गांव में। तो गाइस आज की वीडियो ना और वीडियो और फोटो वॉक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज आपको ना भर भर के इन्फॉर्मेशन मिलने वाले हैं और वो भी टिप्स इन्फॉर्मेशन कुछ भी बोलिए। और जो आज के हमारे जो मेन मेंटर है वो है mister Shyam Prasad ji, founder and director of shoot and shoot academy. Jangpura में है ये अकेडमी और वहाँ पर जाके आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और जो आज की फ़ोटो वॉक है और अगर मैं सिस्टम की बात करूँ तो आज का जो कैमरा होने वाला है ओम सिस्टम, और जितने भी हमारे ओम सिस्टम के कैमराज हैं लेंसेज के, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन आज मिलने वाली है। और ओम सिस्टम का जो लेटेस्ट कैमरा है O M one mark two और one fifty six hundred M M का लेंस, तो उसकी भी मैं जल्दी वीडियो लेके आने वाला हूँ। और एक और बीस लेंस आपको मैं दिखाऊंगा, one fifty to four hundred lens. तो गाइज़ आज की वीडियो बने रहिए, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। स्टे ट्यून और मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में।
सो, दोस्तों आज का जो खूबसूरत दिन हम सब साथ साथ बिता रहे हैं, इस खूबसूरत दिन का श्रेय जाता है ओएम सिस्टम को और हमारे Shoots and Shoots को, जो एसोसिएट होकर के आज की एक वर्कशॉप कर रहे हैं, एक वॉक कर रहे हैं जिसके अंदर हम बेहतरीन पिक्चर्स कैप्चर करने वाले हैं। हमारे पास बहुत सारे कैमराज हैं, लेंसेज हैं, आप चिंता ना करें, इतने सारे चीज़ें आपको मिलने वाली हैं कि आप बिंदास जो चाहें वो लेंस यूज़ करें। और साथ साथ आपको नॉलेज, गाइडेंस और अभी फ़िलहाल मिलने वाली है गरम गरम चाय और साथ में आने वाले हैं टोस्ट, तो उसका आनंद हम सब लोग लेने वाले हैं। तो आप सबका स्वागत है, वेलकम है इस वंडरफुल वर्कशॉप में।
Good morning all.
Good morning.
So I believe अभी सब लोग एकदम फुल जोश में होंगे आज के लिए। So thank you Shyam sir for introducing me and for sharing the opportunity for today, right. So आज हम लोग सुल्तानपुर में हैं ऑलरेडी और शूट एंड शूट्स और ओएम सिस्टम जैसे श्याम सर ने बताया अभी अभी, दोन, हम दोनों ने प्लान किया है कि आज के सेशन में कुछ वाइल्ड लाइफ शूट्स किए जाएं। तो जिसके अंदर मेरे साथ मेरा कलीग प्रभात है, मंजीत हैं, जो आ, ये सारे वीडियोस और फ़ोटोज़ रिकॉर्ड करेंगे आज के पूरे दिन की एक्टिविटीज़। तो आज हमारे पास में olympus और ओएम सिस्टम के बहुत सारे गियर्स हैं जो I think each and every participant can use those gears. So हमारे पास में ओ एम वन कैमरा है, हमारे पास में जो फ्लैगशिप मॉडल है हमारा, then three hundred M M lens है F four and one fifty four hundred M M है फ्लैगशिप लेंस है और हंड्रेड फोर हंड्रेड एम एम है। तो एम्पल अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट्स हैं जिसको आप ना वाइल्ड लाइफ के लिए जो मैंडेटरी है, मतलब अगर हमारे पास रीच ही नहीं है तो बर्डिंग और वो सब कैप्चर करना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। सो, बहुत सारे डेमो प्रोडक्ट्स हैं, आप उनको यूज़ कीजिए। और मुझे लगता है कि वर्कशॉप के एंड में हमारे पास में बहुत अच्छी अच्छी तस्वीरें होंगी, फोटोग्राफ्स होंगी, जिसको हम बाद में जाके देखेंगे कि हमने क्या शूट किया है। Then will start posting through social media and आज का बहुत का लर्निंग रहेगा। और श्याम सर से आप फिर वापस इतने एक्सपीरियंसड हैं तो हमको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा।
Thank you, मिलते हैं फील्ड में।
Great sir, thank you, wonderful, here we go. तो मुझे जंगल बहुत खूबसूरत लगता है, मुझे उसकी अपनी ब्यूटी में इतना आनंद आ जाता है। बाकी चीज़ें तो जो हम लोग देखते हैं वो शायद एक जैसे एक दूसरी जगह कॉमन हो सकती हैं, टाइगर टाइगर ही हो सकता है या बाकी चीज़ें हो सकती हैं। तो आप जंगल का भी आनंद लेना, बिल्कुल मन में इस तरह की शंका मत रखिएगा कि बहुत बड़े पंछी या उस तरह के मिलेंगे तभी बहुत अच्छी पिक्चर बनती है।
से olympus के पास दो वर्टिकल थे जिसमें उनका मेडिकल जो वर्टिकल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। They hold almost 65 to 70% global share, जिसमें microscope, endoscope, life science products हैं। तो उनका जो कोर फोकस एरिया था वो मेडिकल था। तो 2020 में उन्होंने रियलाइज़ किया कि नहीं, दो डिवीज़न को सेपरेट किया जाए। तो उन्होंने जो इमेजिंग डिवीज़न है जिसमें कैमराज आते हैं मेनली, तो उस डिवीज़न को पूरा अलग कर दिया। इसमें कैमरा, वॉइस रिकॉर्डर और बाइनाकुलर तीन प्रोडक्ट्स आते हैं। अभी उनका पोको, तो इसलिए अभी जो नया ब्रांड, ब्रांड नेम हम लोग इसको बोल रहे हैं, we are calling it O M system. So 2020 में ये फाउंड हुआ वापस से, और लेगेसी olympus की 100 इयर्स प्लस लेगेसी है। मेनली olympus का जो बिलीफ्स हैं, अगर आप स्टार्टिंग से अगर आप देखें फिल्म एरा से जब से इन्होंने कैमरास डेवलप करना स्टार्ट किए हैं, कुछ कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी है जो इन लोगों ने इंट्रोड्यूस की। जैसे मैं आपको दो तीन चीज़ें बताऊं जो अभी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। अगर आप बात करें इमेज स्टेबलाइजेशन की, हर कोई बात करता है जिसमें फाइव एक्सिस निकल के आता है। So they are the one who introduce five axis image stabilization imaging industry के अंदर, जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया। एंड उसके बाद हाई रेजोल्यूशन मोड है, आजकल काफ़ी सारे ब्रांड्स देना स्टार्ट कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे यूनिक फंक्शन है, जब आप कैमरा एक्सपीरियंस करेंगे तो आपको लगेगा। मेनली अगर मैं बात करूँ जैसा कि since we are no today for the wildlife और बर्डिंग, तो उसके लिए बहुत सूटेबल गियर्स हैं। तो पहला जो इसका एडवांटेज है, कॉम्पैक्ट सिस्टम है, लाइट वेट है। तो आप किसी भी सिस्टम से अगर आप कंपेयर करेंगे ऑलमोस्ट 35% कॉम्पैक्ट और लाइट वेट है। स्पीड फोकस बहुत फास्ट है। अभी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मिररलेस चल रही है, ये लोग 2009 से मिररलेस बना रहे हैं, 2009 से मिररलेस बना रहे हैं। तब आप देखेंगे कोई भी मिररलेस में नहीं था, हार्डली पैनासोनिक और ये दो सिस्टम ही मिररलेस को ही ड्राइव कर रहे थे। अभी तो काफ़ी सारे लोग इस फील्ड के अंदर आ गए। आ, आ, जो हमारा फ्लैगशिप मॉडल है ओ एम वन, अभी हम लोगों ने recently O M one mark two launch किया है। सो, अगर आपको मैं दो तीन फीचर बताऊं बर्डिंग और वाइल्ड लाइफ को लेकर, तो ये up to 120 frame पर सेकंड तक शूट करता है रॉ। फाइव एक्सिस इमेज स्टेबलाइजेशन है बॉडी के अंदर, बॉडी सारी की सारी वेदर सील्ड है, बारिश भी हो रही है तो भी आप शूट कर सकते हो, इतनी रगड और टफ बॉडी है। सो, अभी हम देखेंगे फिर ए आई फंक्शन है, बर्ड ट्रैकिंग है, बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं ऑन फील्ड। आपको बहुत मज़ा आने वाला है, जो जो लोग भी ट्राई करेंगे you feel totally different from other system, जब भी जो भी आपने ट्राई किया होगा।
ऑलराइट, तो अभी जो, अ, सबसे पहले जो मेरी मुलाकात रविंद्र सर से हुई थी और उन्होंने जब मुझे ये वाला सिस्टम दिखाया था, ये जैसे आपको बहुत डिफरेंट लग रहा होगा, ये, ये इसके ऊपर एक चिड़िया सी क्या लगा दी है, तो ये फोकस में ऐसा टारगेट जैसे हम लोग गन से शूट करते हैं ना, एकदम रेड लाइट जलती रहती है वहाँ पर बिंदु की कहाँ जा करके हिट करना है, वैसा सा फील मुझे इसमें हुआ। तो मैं रियल स्टोरी बता रहा हूँ आपको जो आपके साथ इंट्रोडक्शन, मैं तो फैन हो गया था उसी दिन, मैं कह रहा कमाल की टेक्नोलॉजी है और कमाल की चीज़ है। तो आप सोचिए, देखिए कितने सारे लेंसेज एंड कैमराज हमारे पास हैं और आप इसका पूरा इस्तेमाल कीजिएगा, मूव करते रहिएगा, स्विच करते रहिएगा, तो अकॉर्डिंग टू पार्टिसिपेंट्स और according to lenses and cameras की हमारे पास भरमार है। राइट क्लिक ये Yes, बढ़िया।
For you sir.
Thank you. The wonderful machine, wonderful camera, and you can see it here with a wide lens, which is my favorite. Beautiful, beautiful. Let's start the shooting with this camera. Good. It's going to be here.
अच्छा आप
And now it's going to be open. हो गया है. Now this is going to be a machine, complete machine. And now you can see it here.
आप भी ट्राई करेंगे तो बीच में चलिए।
अच्छा ये है इसमें।
हाँ, यहाँ देखिए।
अच्छा, वो स्नाइपर सीधा भैया शूट मारनी, गोली मारनी है।
हाँ, yes, yes. Good. Hello friends, this is Shyam Prasad, Director of Shoots and Shoots Photography and Film Academy, South Delhi, Jangpura Extension. So दोस्तों, मैं आज यहाँ पर फोटो वॉक के लिए आया हूँ और जो हमारी एकेडमी है पहले मैं उसके बारे में बताता हूँ। आज की बात तो हम बाद में करने वाले हैं क्योंकि उसको थोड़ा सरप्राइज रखते हैं हम क्यों आए हैं यहाँ पर। हम बात कर रहे हैं कि जो Shoots and Shoot Photography and Film Academy है ये दिल्ली के साउथ दिल्ली एरिया के अंदर में है और यहाँ पर हम फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के कोर्सेज कराते हैं, basic course, advance course and professional course कराते हैं, कैरियर ओरिएंटेड कोर्स कराते हैं। अगर आप इस प्रोफेशन के अंदर में एज ए कैरियर इसको लेना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर हमारे पास एडिटिंग कोर्सेज हैं, वीडियो एडिटिंग कोर्सेज हैं, फोटोग्राफी के कोर्सेज हैं और जोड़ते हैं इसके साथ में हम लोग फैशन फोटोग्राफी कर सकते हैं, आप हमारे साथ सीख सकते हैं, आप हमारे साथ सीख सकते हैं product photography, e commerce photography और आप हमारे साथ सीख सकते हैं Wildlife Photography. तो डिफरेंट जोन ऑफ फोटोग्राफी हम लोग यहाँ टीच करते हैं अपने स्टूडेंट्स को। ये जो अकेडमी है ये 20 साल से अपने कोर्सेज करा रही है और मुझे बहुत सारे अवार्डों से नवाजा गया है, including national award in photography. और मैं अपने फोटोग्राफी के सेशंस को morning to evening all 7 days हम लोग कराते हैं। सो, जो लोग अपने वर्किंग में हैं वो लोग हमारे यहाँ सैटरडे संडे कोर्स कर सकते हैं और जो लोग सैटरडे भी वर्किंग है वो सिर्फ संडे वाला भी कोर्स कर सकते हैं। तो डिफरेंट कोर्सेज हैं और हमारे पास शानदार फैकल्टीज़ हैं, well awarded and award winning faculties हैं जो आपको सिखाती हैं in detail, practically, hands on on camera. और हम इसके साथ आपको, अ, डिफरेंट, अ, जो लाइटिंग सेटअप है, खासतौर से स्टूडियो सेटअप है, कमर्शियल फोटोग्राफी कैसे की जाती है, वो सब जानकारी आपको देते हैं। आज हम आए हुए हैं सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी के अंदर में, नेशनल पार्क के अंदर, और यहाँ हमारे स्टूडेंट्स के साथ हम इंटरैक्ट करने वाले हैं। Different, uh, tips of photography, lenses के ऊपर बात करेंगे, लाइटिंग के ऊपर बात करेंगे, एक्सपोजर के ऊपर बात करेंगे, कैसे Wildlife Photography या बर्ड फोटोग्राफी या लैंडस्केप फोटोग्राफी को इन्हांस किया जा सकता है।
देखना ही नहीं, वहाँ देखना है शूट। तो सिर्फ आपको ये फोकस पॉइंट देखना है, ये वाला, ये इधर और ऊपर वाला भी फोकस वहीं होना चाहिए। सो, जैसे मैंने आपको बताया ना कैमरा वेदर सील्ड है, बॉडी इसकी ना रेटेड है I P fifty three. I P fifty three मतलब बहुत ही रॉबस्ट बॉडी है इसकी। वेदर सीलिंग में इसके ना आपके पास कोई वेदर हो, रेन हो रहा हो तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरा डस्ट प्रूफ है, मतलब आप ऐसा डेजर्ट एरिया में जाते हैं ना, डस्ट है बहुत, आपको लगता है सेंसर प्रॉब्लम करता है, तो वो भी नहीं आती, बिकॉज इसका ना इसके अंदर सेंसर क्लीनिंग का ऑप्शन है। तो जैसे ही आप बॉडी को स्विच ऑफ करते हैं ना, तो वन सेकेंड के अंदर ये थर्टी टू थाउजेंड टाइम्स वाइब्रेट करता है इसका सेंसर, वो सारा डस्ट रिमूव कर देता है। फिर ये एंटी फ्रीज है, माइनस टेन डिग्री में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो ये एक शॉट था, हमने अभी बर्ड फ्लाइट लिया था सर के साथ में, ये दिखा देता हूँ मैं आपको। एक्चुअली कैमरा है ये, ऐसा डमी वाले को नहीं करते हम लोग। ये और ये दोनों मैच करने चाहिए आपके।
जैसे मैं अभी फिर से एक एग्जांपल के तौर से देखता हूँ कि मेरे को
हाँ वो देखा देखा हो गया, बहुत जल्दी दिख जाता है आपको। देखने के बाद अब यहाँ जा सकते हैं आप, फिगर आउट कर सकते हो।
अच्छा।
हाँ डन, सब्जेक्ट बहुत जल्दी फिगर आउट हो जाएगा आपका।
ये हमने फोकस लॉक किया एंड क्लिक।
लॉक कैसे करो?
यहाँ से इसको प्रेस एंड होल्ड कर दीजिए सर।
ओके
ये देखिए बर्ड आई ट्रैक, ये लॉक, क्लिक।
ओके
अब आप इसका रिजल्ट देखें।
ओके, पहले वो करूँ फिर लॉक करूँ, देन इसके बाद
हाँ, इसका एक्सटेंडर अगर ऑफ करना है तो ऑफ भी कर सकते हैं, एक्टिव रखना है एक्टिव रख सकते हैं।
एक्सटेंड।
So Anshika, jab when we are shooting the birds photography, basically we have to target our subject. First of all, you have to see that like which is your subject, which bird is your subject. So according to that frame, make it in a right way and on a, uh, composition also. And I'll suggest you keep it on a continuous mode so you will not miss even a single shot. You will grab all the shots together. So continuous mode, or even high continuous will be help you in that way. So if you are shooting around 20 or 30 frames in that, or the one best shots you can get it in that. And then focus, you can keep it definitely on uh, autofocus, and uh, back focusing lock, you can keep it with that, and assign your lock with that settings of your camera. So instead of making lock it here, you can use the other switch which is here, that is your AF on, that you can use it. Uh, so अभी मैं इंपॉर्टेंस ऑफ हुड की बताने वाला हूँ। बेसिकली देखिए मेरे पास ये दो कैमराज हैं यहाँ पर और इसके साथ हुड लगा हुआ है और अदर एक लेंस है उसके साथ भी हुड लगा हुआ है। हुड मतलब बेसिकली जैसे मैंने एक हैट पहनी है, ये मेरे को एक सुकून देती है। जब मैं किसी व्यू को देखता हूँ तो आंखों के एक रिलैक्स मिलता है और एक्स्ट्रा अनवांटेड लाइट है उसको कट करता है। तो जब आप इसके ऊपर हुड लगाते हैं अपने लेंस के साथ में, तो इधर उधर से जो एक्स्ट्रा लाइट आ रही है जो आपकी इमेज को ख़राब करता है, समटाइम्स डायरेक्ट लाइट भी आती है तो वो लाइट को कट कर देता है। तो that way we can say it hood is very very important, like your hat और your cap. So this is the cap of और hat of your lens base. So उसके बगैर वो अधूरा है। अगर आपके हुड जो है आपके लेंस के साथ नहीं आ रहा है तो I suggest, uh, you can buy it separately from the market. आप उसको ऑनलाइन या मार्केट से जाके अलग से आप उसे ले सकते हैं, लेकिन उसकी एडवांटेज बहुत हैं। एक तो ये आपको शेड दे रहा है, दूसरा अनवांटेड लाइट कट रहा है, तीसरा उसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको ना उसमें एक लाइंस होती हैं। ये जो लाइंस होती हैं ये आपके हुड के अंदर में, ये आपको मैट फिनिश में होनी चाहिए, अगर ये ग्लॉसी में आ रहा है तो हुड प्रॉपर नहीं है और मैट फिनिश में है, और इन लाइंस के होने की वजह से कि जो लाइट है वो एंड तक जा ही नहीं सकती, कट जाएगी उससे पहले ही। तो आपके फ्रेम में sharpness, contrast and detailing better मिलने वाली है। और उसके साथ मैं आपको एक और भी हुड के डिफरेंट शेप्स हैं, तो राइट हुड होना चाहिए आपके पास, फ्ला हुड है या किस तरह का हुड आप यूज़ करने वाले हैं वो उसके साथ में मैच करना चाहिए। तो anywhere you are shooting, indoor और outdoor, hood is important. Second thing, hood आपकी सेफ्टी फॉर द लेंस भी है। अगर भी लेंस गलती से किसी वॉल पे या वहाँ टच हो जाए तो आपका फिल्टर और लेंस डैमेज हो सकता है, लेकिन अगर ये टच होगा तो सिर्फ ये हुड ही डैमेज होगा या उस पर स्क्रैच आएंगे। बात आती है कि जब हम लोग जैसे, अ, बर्ड फोटोग्राफी करते हैं या एनिमल फोटोग्राफी करते हैं तो उसमें कॉन्टीन्यूस मोड लगाना होता है, यानी बस मोड की कहते हैं उसे हम, यानी वन, जैसे लाइक हम olympus के अंदर हम बात करें तो उसमें 120 फ्रेम्स पर सेकेंड का स्पीड आपको मिलता है। अगर हम वीडियो की बात करें तो हम लोग जो फिल्म हम देखते हैं तो 24 फ्रेम्स के अकॉर्डिंगली देखते हैं इन 1 सेकेंड, और ये 120 यानी सारे फ्रेम्स को जोड़ दे तो वीडियो बन जाता है। लेकिन आप शूट तो कर रहे हो, लेकिन अगर आपका स्पीड नहीं है कैमरा के अंदर में तो आप उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। और हमें क्यों करना पड़ता है, basically we don't want to miss even a single shot of the bird. उसका जो एक्शन है वो अगर, अ, जो फ्लाई करने से और लैंड करने तक का जो मोड है वो हम सारा कैप्चर करना चाहते हैं, तो उतना फास्ट हम मैनुअली नहीं कर पाते, तो हम उसे कॉन्टीन्यूस मोड पर लगा लेते हैं, यानी सिंगल शॉट ना करके कॉन्टीन्यूस। लेकिन वो एंड तक रिकॉर्ड कर पाएँ उसके लिए हाई स्पीड होना ज़रूरी है। कैमरा स्पीड और कार्ड स्पीड मैच करनी चाहिए, तभी एक राइट कार्ड आपको परचेज करते वक्त ध्यान रखना है कि समय, सही समय पर शूट करना, फोटोग्राफी को अपने आप में एक पिक्चर को ग्रैब करना है सर। और इसके अंदर में, अ, जैसे समय का मेरा मतलब है कि हम सुबह जाएं, दोपहर जाएं या शाम को जाएं एक फ़ोटो को शूट करने के लिए, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से ये बताता हूँ, इसको 7-8 में काउंट ना करके ये देखिए कि जब सनराइज़ हो जाता है उसके बाद के जो 2 आवर्स हैं, that's the best time for photography. And evening, if you talk about the evening, evening like before sunset 2 hours really good for photography, we can call it golden hours as well as. तो ये जो दो समय है सर जैन सर, इसके अंदर में जो दो टाइमिंग सुबह और शाम, और बीच के टाइम में मैं उसको हमेशा फाइट टाइम मानता हूँ कि सर के ऊपर धूप चली जाती है और इतना तेज़ उसमें लाइट रह जाती है जिससे कॉन्ट्रास्ट लेवल बढ़ जाता है, डिटेल्स खोने लगती है, अंडर आइज होने लगती है, अंडर नोज में अब शेडोज बनती है और नेक के यहाँ पर पूरा डार्क हो जाता है। तो that's not a good time. So morning soft light, golden light is better, that's the time. And timing, timing one more aspect is there, like कि बटन कब दबाएं, शटर कब दबाएं। सुबह तो आप पहुंच गए, मान लीजिए सुबह के 7 बजे सनराइज हुआ, 7 से 9 के बाद में जो आपको प्रेस करना है बटन वो कब करना है, तो उसके लिए मैं ये कहता हूँ कि आपको एक, अ, डिसेसिव मूवमेंट जिसको हम कहते हैं कि सही समय, अगर हम एक पिक्चर के डायलॉग की बात करें कि लोहा गर्म है मार दो हथौड़ा, यानी लोहा गर्म नहीं होगा हथौड़ा मारते रहो कुछ नहीं होने वाला, उसका आकार बदलने के लिए उसको राइट टाइम पे प्रेस करना पड़ेगा, हिट करना पड़ेगा। सेम हमारे को शटर जब प्रेस करना है तो आप देखिए बर्ड आपका लेफ्ट राइट एक इधर उधर मूव कर रहा है, तो आप देखिए कि बेस्ट कॉम्पोजिशन बनी, उसने इस तरह से मूव किया, बस आपको वहाँ प्रेस करना है।
अदरवाइज आपके बहुत सारे शॉट्स वेस्ट निकल जाएंगे। वहाँ पर भी एक कंटिन्यूस मोड रखिए ताकि थोड़ा लेफ्ट राइट अगर होता है तो आप उसको बेस्ट शॉट कर सकते। तो observation for the timing is very important. तो उसके अकॉर्डिंगली आप शूट करेंगे तो पिक्चर्स बेसिकली क्या, एक ही जगह पर हम दस लोग शूट कर रहे होते हैं, एक की पिक्चर बहुत वाह हो जाती है और बाकियों की नहीं होती। उसमें टाइमिंग बहुत बड़ा रोल निभाती है कि उनका शटर कब प्रेस हुआ और बाकियों का शटर कब प्रेस हुआ, यही एक मेजर कंपैरिजन है। तो ऑलवेज ध्यान रखें टाइम एंड टाइमिंग।
तो अब सर इसके ना एक्चुअली बर्ड फोटोग्राफी करने वाइल्ड लाइफ करने के बाद कैमरे गंदे हो जाते हैं, बाकी लोग साफ करते हैं, हम लोग धोते हैं। <laughs> सर
तो अब हम इस पे कैमरा का धोना भी कह सकते हैं और ये भी दिखाना चाहते हैं कि पानी गिर रहा है और आप फोटोग्राफी कर रहे हैं तो इस पे क्या असर होने वाला है।
हाँ।
तो आप तैयार हो जाइए कि ये कमाल का एक्सपेरिमेंट देखने के लिए, नॉट एक्सपेरिमेंट एग्जैक्टली ये रियल स्टोरी है।
हाँ, ये देखिए, और बेस्ट पार्ट क्या है, आपकी बॉडी तो कई कई बार वेदर शील्ड होती है बट आपके लेंस नहीं होते।
देखिए ये शुरू हुआ यहाँ पे पानी गिरना,
हमारे पास ना कंप्लीट सिस्टम ही वेदर शील्ड है, लेंस ये देखिए, मतलब इस तरीके से कभी आपने अपने कैमरे को तो वॉश किया नहीं होगा, बट
ये देखिए
ये
बस अब वॉशिंग मशीन में डालना रह गया।
डन, राइट। और वापस आप देखेंगे कैमरा ये रहा, सेम पिक्चर है, सेम सब कुछ है,
अभी ऑन करिए, देखिए चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अब वाह चल रहा है तो भाई कमाल हो गया, ग्रेट ग्रेट अचीवमेंट।
राइट। और उसके बाद <laughs> और
तो पहली बार इस तरह का आप लोगों ने तरीका देखा कि पानी गिरने के बाद भी कैमरा और भरपूर पानी गिरने के बाद भी कैमरा चल रहा है।
इससे मतलब हेवी रेन, पोरिंग रेन के अंदर भी आप इसको ना यूज़ कर सकते हैं।
जी।
ऐसा नहीं कि सर इसके अंदर पानी चला जाएगा, डस्ट चली जाएगी, इसके अंदर तो नहीं चला जाएगा। नॉर्मल एक अच्छे कपड़े से साफ कर लो।
आज की, अ, फ़ोटो वॉक में आपको बहुत मज़ा आया होगा। जो, अ, मिस्टर श्याम जी ने, अ, टिप्स और ट्रिक दिए थे कि वाइल्ड लाइफ शूट जब आप करने निकलते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो मैं मिस्टर श्याम प्रसाद जी का जो मोबाइल नंबर है, शूट एंड शूट, अ, अकेडमी के वो फाउंडर हैं और सीईओ भी, तो उनका मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और जो कैमरे के पीछे हैं हमारे प्रभात भाई, तो जो कि रिप्रेजेंट करते हैं olympus को, यानी कि Om system को, तो उनका भी नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आपको किसी भी, अ, प्रकार का इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा शूट एंड शूट अकेडमी से रिलेटेड और olympus के कैमरे से रिलेटेड, तो आप दोनों नंबर पे किसी पे भी कॉल करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो, तो गाइज़ आगे मैं बहुत ही amazing lens and video, uh, lens and cameras की वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो till then tata bye bye, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। और भूख लगी है, कुछ खा लेता हूँ। <laughs>